हाई गाईज वेलकम टू माई चैनल आज मैं आपको बताने जा रही हूँ ब्रेट का हलवा कैसे बनाते हैं ब्रेट का हलवा बनाने के लिए हमें चाहिए एक कटोरी देशी घी आप फॉर्चून भी ले सकते हैं मेवे में हमें चाहिए कटे हुए बादाम और काजू इलाइची पाउडर एक कटोरी चीनी चार से पांच ब्रेट के स्लाइसे चाहिए हमें ब्रेट का जो ब्राउन वाला पार्ट है उसकी जरूरत नहीं हमें तो उससे ऐसे काट के निकाल लेंगे और ब्रेट को ऐसे कट कर लेंगे इसी तरह से हमें सारे ब्रेट कट कर लेने हैं अब गैस पे पैन रख देना है पैन जब गरम हो जया है तो इसमें हम एक चमज फॉर्चून एड़ कर लेंगे अगर आपने घी लिया है तो आप इसमें घी एड़ कर लिजेगा इसे गोल्डेन ब्राउन फ्राई कर लेंगे गैस इसे आप ज्यादे ओयल में भी तल सकते हो इसी तरह से हमें सारे इब्रेट को फ्राई कर लेना है इस तरह से अब जो हमने मेवे लिये थे उसे हलका सा गोल्डेन ब्राउन करना है अब पैन में एक चमज देशे घी एड़ कर लेना है और इसमें काजू को हलका सा भून लेना है काजू जो है वो भून चुका है इसे अब हम निकाल लेते हैं बदाम को भी हमें हलका सा भूनना है आप फल्वे में किसमिस अगर डालना चाहें तो आप किसमिस भी ले सकते हैं अब हमें चाशनी बनाना है तो चाशनी बनाने के लिए हमें ले लेना है एक कटोदी चीनी और इसमें आधा ग्लास पानी आड़ कर देना है दो से तीन मिनट इसे पका लेंगे चाशनी जब पक जाए तो इसमें हम ब्रेट के टुकड़े एड़ कर देंगे और इसे अच्छे से चला लेंगे दो से तीन मिनट इसे भून लेना है अब हम इसमें एड़ कर देंगे फ्राइ किये हुए काजू और बदाम अब इसमें हम एड़ कर लेंगे लाइची पाउडर और इसे एक मिनट तक भून लेंगे ब्रेट का हलवा बनके रेड़ी है अब इसे मैं सफ करती हूँ अब इसे एक मिनट लेड़ी है अब इसे आफ़ कर देंगे लेड़ एक मिनट लेड़ी है झाल झाल